नमस्कार मैं हूंकुर और आप देख रहे हैं सत्ति निकानियोस बिलेटन एक नजर अब तक कि सुक्षों पर लेटरल एंट्री के मामले में अब आएंडिये में फूट पड़ गई है और विरोध के सुरूठ ने लगे हैं केंद सरकार के 24 मंत्रालेओं में जॉइंट सेक्रेटरी डिरेक्टर और डेपूट्यू सेक्रेटरी के पदों पर टैलेंटिड और मोटिबेटर इंडियन नेशनल्स को लेटरल एंट्री के लिए आवेधन मांगी थे बताते हैं नौकर शाही में 45 पदों पर लेटरल एंट्री के अलोचना करने वाले पासवान पहले एंडिये सही होगी है अब बाकी दोलों पर नजर बनी हुई है कॉंग्रेस नेता और लोगसर में व्यपक्ष के नेता राहूल गांधी ने पीम के नेतरत वाली केंद सरकार की लेटरल एंट्री स्कीम पर सवाल भाया उन्होंने इसे बहुजन समाज के आरक्षन को छिनने वाली प्रकरिया करार दिया है साथी कहा है कि बीजेपी इसके जरिये समिधान को नश करना चाहती है राहूल ने कहा कि लेटरल एंट्री दलित, OBC और आदिवास्यों पर हमला है बीजेपी का तोड मरोड कर पेश किया गया वर्जन समिधान को नश करना और बहुजरों से आरक्षन चीनना चाहता है केंद में शीर्ष सरकारी पदों पर लेटरल एंट्री के जरिये लोगों को भरती की जाने की केंदर के ताजा प्रियास पर कॉंग्रेस नेता राहूल गांदी ने कहा कि प्रधान मंत्री मोदी, UPSC और समिधान को कमजोर करने में जुटे हुए है राहूल ने कहा कि UPSC के माद्यम से पारंपरिक भरती प्रक्रिया को दर्कनार करके IS को प्राइबेट कर रही है गांदी ने ये भी आरूप लगाया कि मोदी सरकार RSS से जुड़े लोगों की भरती इन सेवाओं में कर रही है राहूल गांदी ने एक्स पर लिखा केंदर सरकार के विभेन मंत्रालेव में महत्पून पदो पर लेटरल एंटी के माद्यम से भरती करके SC, SC और OBC शेन्यों का आरक्षन, खुलेयाम चीना जा रहा है केंदर की मोधी सरकार ने लेटरल एंटी को बड़े पैमाने पर लागू करने का फैसला किया है केंदर सरकार साल 2019 में सरकारी नौकर शाही में बाहरी विशेजग्यों को लाने का तरीका लाई थी जिसे लेटरल एंटी कहा जाता है मूदी सरकार इसे फिर दोहराने जा रही है इस बार लेटरल एंट्री के तहट सरकार का लक्ष संयुक्त सचिब, उपसचिब और निदेशक इस्तर पर 45 डोमेन एक्सपर्ट्स की भरती करना है सरकार के इस फैसले के बाद विवाद छिड़ गया है सहपा प्रमुक अखली श्यादब से लेकर बसपा सुप्रीमो मायबती ने इस फैसले के खिलाफ मोर्चा खुल दिया है बसपा सुप्रीमो मायबती ने इस फैसले पर नाराजगी जतादे हुए कहा कि केंद्र में स्युक्त सचिव निदेशक एवं उप्सचिव के 45 उच्च पदों पर सीधी भरती का नेड़ाएं सही नहीं है क्योंकि सीधी भरती के माद्यम से नीचे के पदों पर काम कर रहे करमचारियों को पदोनती के लाब से वंचित रहना पड़ेगा वियस्पी चीफ ने प्रतिक्रिया देती हुए आगे कहा कि इसके साथ इन सरकारी नियुक्तिव में SC, ST वो OBC वर्गों के लोगों को उनके वो कोटे के अनुपात में अगर नियुक्ति नहीं दी जाती है तो ये समयधान का सीधा उलंगन होगा इन उच्चों पदों पर सीधी नियुक्तिव के बिना किसी नियम के बनाय हुए भरना ये BJP सरकार की मनमानी होगी जो कि गयर कानूनी एवब असमयधानिक होगा लेटरल एंटी पर सपा प्रमुक अकली शादब ने कहा है कि भाजपा अपनी विजारधारा के संगी सैथियों को पिछले दरवाजे से यूपियसी के उच्च सरकारी पदों पर बैठाने की साजिश कर रही है उसके खलाफ एक देश व्यापी आंदोलन खड़ा करने का समया आगया है देश भर के अधिकारियों और यवाओं से आग्रा है कि अगर भाजपा सरकार इसे वापस ना ले तो आगा में दो अक्टूबर से एक नया आंदोलन शुरू करने में हमारे साथ कंदे से कंधा मिला ना चाहती है नौकर शाहों की भरती के लिए लेटरल एंट्री करने को लेकर कॉंग्रेश नेकर राहुल गांदी ने कहा कि केंदर सरकार ऐसा करके एससी एस्ट और ओबीसी का आरक्षन चीन नहीं है कॉंग्रेश के इस हमले पर केंद्रिये रहील मंत्री अशुनी वैशनम में जबाब दिया अशुनी वैशनम ने कहा कि लेटरल एंट्री मामले में कॉंग्रेश साफ तोर पर पाखंड कर रही है इस अवधाना को यूपी सरकार नहीं विक्सित किया था अशुनी वैशनम के मताबिक साल 2005 में यूपी सरकार के दोरान दूसरा प्रशाषिनिक सुध भार आयोग स्थाफित किया गया था वीरप्पा मोली इसके अध्यक्स थी इसी ने स्पेशलाइजेशन को लेकर एक्सपर्स को भरती करने की सिफारिश की थी मतलब मान सकते हैं कि मोधी सरकार कॉंग्रेस सरकार के नक्ष कदम पर चल लही है उसके पास खुद का कुछ आतक विनाशकारी घोला बारूद यानि मोटार बम के इस्तेमाल का समर्थन किया था और हिंसा भी भी जारी है रिपोर्ट में बताया गया है कि मणिपूर हिंसा की जांच के लिए ग्री मंत्राले द्वारा बनाए गया जांच आयोग को एक ओडियो फाइल दी गई है दाव दावायर को सूचित किया कि यह एक बैटक में व्यक्तिकत रूप से की गई थी जहां मुक्किमंत्री ने चला ही हिंसा में अपनी पक्षपात पूर्ण तरीके से शामिल होने का इस पर शुरूप से संकेत दिया था सूत्रों ने व्यक्तिकत सुरक्षा के खत्रे के कारण न कर इस बात से इंकार किया कि सुनी गई आवास भीरन सिंग थी और और कहा गया कि रिकॉर्दिंग के साथ छेट-छाड की गई है हलाकि दावायर ने बैटक में शामिल होने का दावा करने वाले कुछ लोगों से बात की उन्होंने दावा किया कि आवास वास्त हमें मुक्यम लोग को सौंफ दिया गया दावाइर की रिपोर्ट में कहा गया है कि प्रमुक्थ भागों को पुब्लिक डॉमेन में डाल रहे हैं लेकिन हम फिलाहल ओड्यो की कुछ हिस्सों को रोक रहे हैं क्यूंकि वह राज्य में व्यक्तियों की सुरक्षा पर गलत प्रभाव। डाल स या वो अपनी मेतेई नेता के तौर पर अपनी साह को चमकाने के प्रयास में थे रिकॉर्डिंग में कथित तौर पर मुख्यमंत्री की आवाज है जो केंद्री ग्रीमंत्री आमिशा से हुई बाचीत का मजाक बनाते हूँ कहते हैं कि चुपके से बं मार रहा है और शाह के आदेशों को ना मानने और उन लोगों को बचाने के बारे में डिंगे मार रहे हैं जिनोंने पुलिस से हजारों घातक हतियार ले लिये थे दावायर ने जो ऑडियो पब्लिश किया है उनमें मुख्यमंत्री की हिंसा को बढ़ाने की इच्छा साव दिखती है हालाकि आमिशा ने पिछले अगस्त में संसद में बीरेन सिंग का जोरदार बचाव करते हूँ कहा था कि मुख्यमंत्री राज में जातिय संगर्ष को शांत करने के लिए सयोग कर रहे हैं श्याह ने कहा था कि हमने डीजीप को बदल दिया उन्होंने केंद्र के डीजेप को सुईकार कर लिया हमने मुख्य सचे बदल दिया हमने जो मुख्य सचे भेजा उन्हें उसे सुईकार कर लिया मुख्यमंत्री को बदलने के जरूरत पैदा होती है जब वो सयोग नहीं करता है लेकिन यहां मुख्यमंत्री सयोग कर रहे हैं लेकिन आडियो क्रेप कुछ और बताती है और यू में वीरेंज सिंग की कथित आवाज को यह कहते हूं सुना जा सकता है जब अमेश्या आ करते हैं कि शहा के जाने के बाद मैंने कहा चुपके से करना खुला नहीं करना है इन बातों का संदर्व समब्दा 20 मई 2023 से शुरू होने वाली अमेश्या की तीन दिवसिये मनपुर्यात्रा का है उस समय राज के डीजी पी डॉंगिल थे जो राज कैडर के 1922 के IPS अधिकारी ने कमांडो को कुकी शेत्रों में बम का विप्योग करने का नर्देश दिया था नाम ना छपने या नाम ना बताने के शक पर वरिश अधिकारी ने कहा हिंसा के दो तीनों के बाद ग्री विवाग ने सारी जानकारी मुख्यमंत्री को देने का नर्देश दिया हमने उस रफ्तारी से भचाने जैसी बाते हो रही हैं रेपोर्ट के अनुसार ग्री मंत्राले के विश्वसनी सूत्रों के अनुसार राज के हतियारों को लूटने के तुरंट बार ग्री मंत्री शाह ने शीर्स ग्री मंत्राले और राजी सरकार के अधिकारियों और कम से कम एक मंत्री के मौझूदगू में मुख्यमंत्री के साथ एक वीडियो कॉंफरेंस की सूत्र ने कहा कि इस वीडियो कॉंफरेंस में ग्री मंत्री मुख्यमंत्री के प्रत बहुत सक थे ग्री मंत्री ने उन्हें इस पश्रूप से कहा था कि अगर उन्हें जल्द ही हतियार बरामत नहीं कि और ओडियो क्लिप में स्पीकर को कहते हुए सुना जा सकता है कि वो राज विधानसवा के माध्यम से समभता विलेज गार्ड्स को हतियारों के आपपूर्टी सुनेशित करेंगे और ये भी कि अगर राज पुलिस किसी को भी गरफतार करती है तो वो उसे समहाल लेंगे और ओडियो रिकॉर्डिंग में जो आवाज विरिन सिंग की बताई जा रही है वो बहुत सिंखक समधाय की नेता के रूपे अपनी छबी इस्थापित करने के कोशिज करते हों सुनी जा सकती है जो कुकियों पर बंचलाने से भी ओरेज नहीं करती ओडियो में सीम विरिन सिं सामने आया तो इस भयाने क्रिति के खलाप पूरे देश में आक्रोश फैल गया हालाकि जो आडियो अब आई है जिसमें कती तोर पर मुख्यमंत्री एनविरेंसिंग बोल लहे हैं उसमें वो कहते हुए सुन जा सकते हैं कि हम कितनी बुरी तरह शर्मिंदा हुए हमें उन्ह बचाने कपड़े पहनाने और घर बेचने का श्रे लेना चाहिए था क्रेडिट लेना चाहिए था वो कहते हुए सुन जा सकते हैं कि हम कितनी बुरी तरह शर्मिंदा होना पड़ा हमको एक भी समूने सामने आकर दावा क्यों नहीं किया तब मेरे लिए बोलना थोड़ा उन्हें बचाया वो कहते हैं कि हम पूछ सकते थे कि सबूत कहा है आप कैसे कह सकते हैं कि उनके साथ ब्लातकार हुआ है वो कहते हैं कि भाई और चाचा को एक लाग की भीड ने मान डाला 10-20,000 लोगों ने हमें कहना चाहिए था कि हम ही हैं मैतेई जिनोंने उन्हें भीड स कि दौने से बचाया था हमें ये कहना चाहिए था ये आसंतोष जनक है हमें उन्हें बचाने कपड़े पहनाने और घर भेजने का क्रेडिट लेना चाहिए था लेकिन हमने इसको शेर नहीं लिया मड़पुर में कुकी महलाओं को निर्वास्त्र घुमाने के मामले में कथि तोर पर CM भीरन सिंग ने उन लोगों को इनाम देने की बात की, कि उन्होंने उनकी जान बचाई वो कहती हुए सुनो जा सकते हैं कि हम कितने मूर्ख हैं मैंने उन लोगों से कहा जो लोग उन्हें NIA को सौंप रहे हैं उन्हें बताएं कि गिरफतार किये लोगों को इसके बदले इनाम दिया जाना चाहिए उन्हें बचाने का इनाम आपके राजिसबा सांसा संजेश सिंग ने दावायर की रिपोर्ट को साजा करती हुए कहा है कि सुनिये मनिपूर के सियम बीरन सिंग को कैसे निरलजिता के साथ कारगिल योद्धा की पत्नी को निर्वर्स करके घुमाने वालों को महला का रक्षक बता रहा है और उन असामा आजिक तत्नों को रिबॉर्ट देनी की बात कर रहा है मैंने सदन में मनपूर हिंसा का मुद्धा उठाया मुझे 11 महिनी तक निलमित कर दिया क्या क्या बीरेन सिंग के खलाफ कोई भी कारवाई होगी प्रधानमंत्री मोदी इस हफते यूक्रेन की आधिकारी के आत्रा पर यूक्रेन की आधिकारी क्यात्रा खरेंगे उन्होंने कहा ये एक महत्पूर्ण और अइतियासिक यात्रा भी है क्योंकि हमारे राजनाइक सम्वंदों की स्तापना के 30 से अधिक वर्षों में ये पहली बार होगा जब कोई भारतिये प्रधानमंत्री यूक्रेन का दौरा क करेगा हला कि मणिपूर नहीं जा रहे हैं करनाटक हाई कोट ने मुख्यमंत्री सिद्रमया को अंत्रिम राहत दे दी है इसने सम्वार को निचली अदालत को निर्देश दिया कि वह मुख्यमंत्री सिद्रमया के खलाफ कोई कारभाई ना करे राजिपाल थावर्चन गहलो भी रहेगी इसी दिन हाई कोट इस मामले की अगली सुनवाई करेगा महराश में विदानसवा चुनाओं से पहले आपसी ठक्राव बढ़ता ही जा रहा है अब भाजपा कारकरताओं ने राजिके डिप्टी सीम अजित पवार की जन सम्मान यात्रा में काले जंडे अजित गुट ने भाजपा से इस्पश करने की मांग की है कि क्या वो बीजेपी कारकरताओं के इस तरह के विभार से सहमत हैं आशा बुचाके ने दावा किया है कि अजित गुट आगामी विदानसवा चुनाओं के लिए जुन्ना और सीट पर अपने उमीदवार को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है उन्होंने कहा वो हमारा गला गोटने की कोशिश कर रहे हैं इसलिए हमने आकरामक रुख अपनाया दहरादून में उत्राखन परिवहन निगम की बस में एक नावालिक लड़की के साथ कथे तोर पर गैंग रेप किया गया पुलिस के मुता कारियों ने कहा कि जिस बस में अपराद हुआ था उसे जब कर लिया गया है और महत्पून सबूत जुटाए गये हैं यह गटना तब सामने आई है जब नावालिकों दहरदून के ISBT बस तर्मिनल पर अस्थवेस्थ हायलात में पाय गया था शुरूआत में कशोरी ने हायल जुबदार ने TMC सांसद सुखेंदु शेखर की मांगों का समर्थन किया उरो ने कहा कि पहली बार हम TMC सांसद की मांग का समर्थन करते हैं हम भी यह मानते हैं कि कोलकाता पुलिस कमिशनर और आरजी कर मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल के बीच कोई गट शूड था बता द कोलकाता के आरजी का अस्पताल में रेप और हत्या की घट्ना के खलाब विरोध प्रदशन कर रहे हैं अपने विरोध प्रदशन के तहट आज एमस के रेजिजिजन्ट डॉक्टर्स ग्यारा बजे से नई दिली के निर्मान भवन के सामने ही OPD से माय दे रहे हैं बिहार के पूरु मुख्यमंत्री और केंद्रिय मंत्री जीतन नाम माजी ने जारखन के पूरु मुख्यमंत्री चमपाई सोरन के बीजेपी में शामिल होनी के अटकलों पर प्रतिकिरिया दी उन्होंने पत्रकारों से कहा कि मैं व्यक्तिकत रूप से चमपाई सोरन का एंडिय में स् इसके प्रमुक नेताओं की मर्जी पर निर्भर करता है मुझे भी लगबक ऐसी परसिती का सामना करना पड़ा था जो आज चमपाईदा के सामने है जितना माजी ने चमपाईदा से कहा कि अगर उन्हें कहा जाता तो निशित तोर पर वो सीमपत से हट जाते जबरदस्ती उनसे स्तीफा ले लेना या उनके प्रोग्राम को रद करना उचित नहीं था मैंने चमपाईदा से कहा कि आप साहसी आत्मी है जहारखन के पूर मुक्हिमंधरी चमपाईद सोरईं के BJP में जाने की आटकलने में जोरोपर ए इस भी जहारखं के मौझूदा मुक्हिमंधरी हिमन सोरईं ने BJP पर निशाना साधा और कई आरोप लगा मुख्यमंत्री ने कहा कि बीजेपी अलग-अलग राज्यों से लोगों को लाकर यहां आदिवासी पिछड़ा अलपशंखक के ऊपर जहर बोने का काम करती है और एक दूसरे से लड़वाने का काम करती है हेमं सोरे ने बीजेपी पर आरोप लगाती हुए कहा कि समाज तो छोड़ो यह घर तुलबाने का काम भी करते हैं पार्टी तोड़ने का काम करते हैं आये दिन यह विधायकों को खरीदने का काम करते हैं हेमंत्र ने कहा कि पैसा ऐसी चीज है कि लोगों को इधरोज़ा अपने में देरी नहीं लगती है उन्होंने कहा कि इंडिया गटबंदन की सरकार 2019 से लगातार जंता के भीच में खड़ी हुई है जारखन के पूर्व मुक्ति मोर्चायर जे एम एम छोड़कर बीजेपी में जाने के अटकलों को कॉंग्रेस ने सुंबार को खारच किया जार विधायक उनके साथ आये हैं आप एक भी विधायक का नाम बता दीजिए वो अपने व्यक्तिकत काम से आये हैं उन्होंने कहा कि जे एम और गटबंदन के चंपाई सुरण समर्थत नेता रहे हैं गटबंदन ने हमेशा उन्हें संबान देने का काम किया है बतादेश से पह इलतिजा को अनंतनात के विजबेहरा निर्वाशन शेतर से उमीदवार बनाये चागा विजबेहरा मुफती परिबार की ग्री सीट और गड़ है 37 वर्षे इलतिजा का ये पहला चुनाव होगा पता चला है कि महबूबा विधानसवा चुनाव नहीं लड़ेगी पार्टी कि आज दक्षिन कश्मीर के निर्वाशन शेत्रों के लिए उमीदवारों की पहली सूची जारी करने वाली है जहां 18 सितम्वर्खों मतदान होना है हर्याना में राजिसवा उप्चुनाव को लेकर पूर ब्रिप्टी सीम और जेजेपी नेता दुशन चोटाला कॉंगरेस के वरिष नेता भूपेंदर सिंग हुड़ा पर हमलावार है उन्होंने तंज करती हुए कहा है कि हुड़ा की अगर बीजेपी से साट गांट नहीं है तो राजिसवा उप्चुनाव में परत्याशी खड़ा करें उन्होंने कहा कि 21 अगर्स हर्याना राजिसवा उप्चुनाव के नामंकन की अंतिम्तिती है अब तो हमारे 45 विदायक भी कॉंग्रेसी हो चुके हैं अब तो कॉंग्रेस का उमीदवा उप्चुनाव जीतने पोटो टूइड करते हैं पहलबानों की बात करते हैं लेकें अब कहा जारा है कि काफी देर हो चुकी है वत्तपडेश्च के ओप मुख्यमंत्री केशाब अब मुख्यमंत्री योगी आजयतनात की जम का तारीफ कर दिये हैं उन्हों उत्रपदेश के मुर्जापुर में कहा आप जानते हैं और जनता भी मानती है कि हमारी डबल एंजिन की सरकार स्वतंतर भारत की इत्यास में सबसे अच्छा काम कर रही है ये शप्रपदेश के हमा में सबसे अच्छा काम हो रहा है बता दें केशव प्रसाद मौर ने ऐसे समय पर योगी आदितनात की तारीफ किये है जब राजनीती गलियारों में कहा जा रहा है कि दोनों नेताओं की पीश सब कुछ ठीक नहीं चला है और कहा क्या जा रहा है केशव खुद ऐसे बयान द रहा है क्या वो कुछ बड़ा करनी के सोच रहा है ऐसा इसलिए नहीं के ऐस के शिज कंटनात्यान आय downt रहा है इसका दाबार मेडिया-क की और से कहा जा रहा है एक जयनूनी की बताया कि नेतनेहु के आवास को लेवनानी हिजबुला के ड्रोन दोरा फिल्म आया गया था हमास ने तेल अवीब बम हमले की जिम्मेदारी ली है और अधिक हमले करने का दावा किया है हमास का कहना है कि उसने इसे फिलिस्तीनी इसलामिक जिहाद की आम्ड विंग उल्कुस ब्रिगेट के साथ मिलकर अंजाम दिया था तसम ब्रिगेट ने एक बयान में कहा कि ब्रिगेट इस बात की पुष्टी करती है कि जब तक नरसंगार, नागरिकों का विस्थापन और हत्याएं जारी रहेंगी तब तक कभजे वाले शेत्र के अंदर ऐसे अभियान होते रहेंगे अल जज़ीरा की रिपोर्ट के अनुसार हिजबुल्ला लड़ाकों ने इसराइली सैनकों के जमीनी हमले को वेफल कर दिया भारी रौकिट और मोटार हमलों का सामना करते हुए इसराइली सैनकों को पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा जिससे उन्हें गंभीर नुकसान हुआ अमेरकी विदेश मंतरी एंटिनी बिलंकन गजा में युद विराम और बंदकों की रहाई के लिए कोशिशों को आगे बढ़ाने के मकसद से इसराइल पहुँच गए है पिछले हफ़ते दोहा में शान्ति की कोशिशों के लिए की गई बाचीत के दोरान अमेरका ने ऐसी आशा जताई थी कि युद विराम के समझोते पर बात बन सकती है हाना कि हमास ने युद विराम के समझोते की कोशिशों को चलावा बताया था हमास इजराली सेना के पूरी तरह ऐसे गजह पट्टी को छोड़ने के मंग कर रहा है अमेरिका की उपराश्पती कमला हैरेस डेमोक्रिटिक पार्टी में उस्साह देख और अपनी लोक्रिता में इजाफा देख डेमोक्रिटिक पार्टी के राष्ट्रे सम्मिलन में हिस्सा लेंगे एक नए सर्वेक्षन के मुताबिक अमेरिका के लगबग आदे वयस्क यानी 48 फीसदी हैरेस के बारे में बहुत या कुछ हद तक अनुकूल दस्चिकों रखे हैं गर्मी के शुरुआत में ऐसे अमेरिक्यों की संख्या 49 प्रतिचत थी यानी 39 लेहाजा अब इसमें ब्रद्धी देखी गई है बता दें उस समय पूर्व राश्पती डॉनलर्ड ट्रम के साथ बहस में खराब प्रदशन के बाद जो बाइडन को राश्पती चुनाओ की उम्मीद्वारी से हटाना पड़ा था अब तक के सुर्खों में अतना ही बाकी खबरों के लिए बने रहे सत्थिंदी.com के साथ